उत्तरब्रदेश का जनपत कुसी नगर पूरी तरह लॉकडाउन हो चुका है पूरे बजारों में जहां सन्नाटा पसरा है तो दूसरी तरफ सडकों पर पूरी तरह से चहल पहल बंद है जिन बजारों में कभी रॉनक हुआ करती थी आज खाली पड़े हैं दुकाने बंद है लोग घरों में हैं किसी तरह का कोई आगमन नहीं सब पूरी तरह से बंद है कुसी नगर परशासन भी पूरी सक्ति के साथ निवट रहा है तो वहीं गोरखपूर के कमिशनर और डिजी ने कुसी नगर जनपत के लॉकडाउन की स्तिति का जायजा लेने पहुंचे कमिशनर के अचानक दौरे से विभाग में हरकम मच गया है कि यह जो लोगों को यह लग रहा है कि इस तरह का सामन उपलब नहीं हो पाएगा इसके लिए आप यह विवस्था करिए कि जो रेडी वाले हैं खेले वाले हैं वो कॉलनीज में जाके सबजी और यह दूद वगर अविलबिल करा सके एक स्पेसिफिक टाइम में ताकि में सोशल डिस्टंसिंग का कंसेप्ट नलिफाए हो गया मतलब लोग आसपास आगये तो फिर उसका फायदा नहीं होगा तो इसको सही करने के लिए हम लोग आये थे कि एक काईड़न्स सबको दे और दूसरा मेरी चेर्में साब से बात होई कि किस टाइप की और एसो से भी बात होई इंस्पेक्टर साब से कि किस टाइप की कंप्लेंट्स आ रही है तो जो लोग नए बाहर से आये हैं उसके उनके बारे में लोग कह रहे हैं कि अब यह बाहर से आये हुए और यहां रुके हुए तो उनको भी एक एड़वाईजरी हम अपने तरफ से ठानों से दे यह जो अब मैं तो यह कहूंगा यह जो हम कर रहे हैं यह देश के लिए कर रहे हैं अब सोशल इंटरस्ट के लिए नहीं कर रहे हैं नैशनल इंटरस्ट के लिए कर रहे हैं जो भी कर रहे हैं तो एक फीलिंग लोगों में आनी चाहिए कि हम जो भी कर रहे हैं अपने आपक तब तक यह नहीं आएगी, तब तक वो बात नहीं आपाएगी और कल से आपको व्योस्ता और भी अच्छी दिखाई देगी, और भी लोग दिखाई देंगे जो फॉलो कर रहे हैं, हमने मैसेजस लोगों को पहुचा रहे हैं, डुग डुगी पिटा रहे हैं, और मैंने आज यह कहा हैं कि जो हमारे फेस्बुक है, ट्वीटर है, जो लोग उसे कनेक्टेड है, उस पर भी मैसेज दीजिए कि सोशल कॉंटाक्टिंग थोड़ा सा कम करें.